ब्रिटेन का नाम सुनते ही याद आती है भारत की गुलामी। अंग्रेजों ने अपने 200 सालों के राज में भारत के किसी शख्स को इतना नहीं उठने दिया कि वो अंग्रेजी हुकूमत से बड़ा बन जाए। लेकिन आज समय ने खुद को बदला है और बोरिस जॉनसन के इस्तीफे के बाद अटकलें लगाई जा रही हैं कि भारत पर दशकों राज करने वाले ब्रिटेन का अगला प्रधानमंत्री एक भारतीय हो सकता है। हम बात कर रहे हैं ऋषि सुनक की, जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बनने की रेस में सबसे आगे चल रहे हैं। दरअसल ऋषि सुनक सत्ताधारी कंजर्वेटिव पार्टी बोरिस जॉनसन की सरकार में वित्त मंत्री पद पर रह चुके हैं। उन्होंने कुछ ही समय पहले बोरिस जॉनसन के काम करने के तरीके और सरकार चलाने की उनकी मनमानी से नाराज होकर पार्टी से इस्तीफा दे दिया। ऋषि सुनक के बोरिस जॉनसन की सरकार के खिलाफ इस्तीफा देते ही ब्रिटेन के स्वास्थ्य मंत्री साजिद जावेद, जो पाकिस्तानी मूल से हैं, उन्होंने भी इस्तीफा दे दिया। इसके बाद तो इस्तीफों की कतार ही लग गई। लगभग इकतालीस सांसद एक के बाद एक इस्तीफा देने लगे। अपने सहयोगियों के इस बगावती रुख को देखकर बोरिस जॉनसन को भी अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन पर कई तरह के आरोप लग रहे थे। जब कोरोना के दौरान सैकड़ों लोग हर दिन मर रहे थे, तब ब्रिटिश पीएम की एक नाइट पार्टी की खूब चर्चा हुई, जिसे पार्टी गेट भी कहा गया। ये पार्टी कहीं और नहीं बल्कि खुद पीएम के दफ्तर यानी टेन डाउनिंग स्ट्रीट में हुई थी। कहा गया कि पीएम ने पार्टी कर सख्त कोविड 19 लॉकडाउन नियमों का उल्लंघन किया। पार्टी के लोगों का कहना है कि ना तो जॉनसन सक्षम है और ना ही इस पद के लायक है और अतीत में उन्होंने लगातार झूठ बोलकर गलत लोगों को बचाया है। क्रिस पिंचर के यौन दुर्व्यवहार का मामला तो अब बहुत गंभीर हो चुका है। उन पर यौन दुर्व्यवहार के कई आरोप पहले भी लगे हैं और कुछ महीने पहले भी। ये सब मालूम होते हुए भी जॉनसन ने उन्हें डिप्टी व्हिप के पद से नवाजा। कुछ समय पहले लंदन के एक प्राइवेट क्लब में एक शराब पार्टी हुई, जिसमें क्रिस पिंचर ने गलत तरीके से दो मर्दों को छुआ। जब प्रधानमंत्री जॉनसन इस सांसद को डिप्टी व्हिप का पद दे रहे थे, तब इस मामले की जानकारी उनको हो चुकी थी, लेकिन तब भी उन्होंने न केवल पिंचर को सरकार में पद दिया, बल्कि उसके बाद झूठ भी बोला कि उन्हें इस बारे में कोई जानकारी नहीं है। बाद में खुद ही जब वो फंसने लगे तो उन्हें बोलना पड़ा उनसे गलती हुई है। पिंचर के खिलाफ पहले ही यौन दुर्व्यवहार के छह सात मामले हुए हैं। हालांकि पिंचर अब इस पद से इस्तीफा दे चुके हैं और जॉनसन भी कह चुके हैं कि उनसे गलती हुई है, लेकिन पार्टी में इसे लेकर असंतोष खासा बढ़ चुका है। लेट्स गेट ब्रेग्जिट डन की मुहिम से प्रधानमंत्री बने बोरिस जॉनसन का एग्जिट इस तरह होगा, उन्होंने कभी सोचा भी नहीं होगा। हालांकि जब तक संसदीय दल का नेता चुना नहीं जाता, जॉनसन तब तक प्रधानमंत्री बने रहेंगे। लेकिन सत्ताधारी कंजर्वेटिव पार्टी के अधिकतर सदस्य भारतीय मूल के ऋषि सुनक को प्रधानमंत्री बनते देखना चाहते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह ब्रिटेन के लोगों में ऋषि सुनक की लगातार बढ़ती लोकप्रियता है। खबरों की माने तो एक सर्वे के अनुसार पार्टी के लगभग आधे सदस्य ये मानते हैं कि भारतीय मूल के ऋषि सुनक को प्रधानमंत्री का चेहरा बनाकर चुनाव लड़ने से जीत में संभावना और बढ़ सकती है। तो आइए जानते हैं ब्रिटेन की राजनीति के शीर्ष पद पर पहुंचने वाले भारतीय मूल के इस नेता के सफर के बारे में।
ऋषि सुनक भारतीय मूल के ब्रिटिश राजनेता है। वे साउथहैम्पटन में पूर्वी अफ्रीका से आए भारतीय माता पिता की संतान है। 12 मई 1980 को जन्मे ऋषि सुनक ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी के मेंबर हैं, जिनकी गिनती ब्रिटेन के बड़े राजनेताओं में होती है। फरवरी 2020 में उन्होंने वित्त मंत्री का कार्यभार संभाला था। इससे पहले 2019 से 2020 तक उन्होंने ट्रेजरी के मुख्य सचिव के रूप में भी काम किया है। ऋषि सुनक 2015 से उत्तरी यॉर्कशायर में रिचमंड सीट से संसद सदस्य हैं। ऋषि सुनक की पढ़ाई लिखाई विंचेस्टर कॉलेज से हुई है और फिर बाद में उन्होंने लिंकन कॉलेज ऑक्सफोर्ड में दर्शन शास्त्र, राजनीतिक और अर्थशास्त्र की पढ़ाई की। इतना ही नहीं, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से उन्होंने फुल ब्राइट स्कॉलर के रूप में एमबीए किया है। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के दौरान ही ऋषि सुनक की मुलाकात इन्फोसिस के संस्थापक नारायण मूर्ति की बेटी akshata murty से हुई थी। वहां दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। बाद में उनकी शादी akshata murty के साथ हो गई और इस तरह ऋषि सुनक भारतीय बिजनेसमैन नारायण मूर्ति के दामाद बन गए। पढ़ाई पूरी करने के बाद ऋषि सुनक ने कई कंपनियों में काम भी किया है और Feather Children Investment Fund Management और थेलम पार्टनर्स में पार्टनर रहे। इसके बाद उन्होंने मजबूती के साथ ब्रिटेन की राजनीति में कदम रखा। साल 2020 में ऋषि सुनक को वित्त मंत्री के तौर पर शपथ दिलाई गई थी। इस दौरान उन्होंने भगवत गीता पर हाथ रखकर शपथ ली थी, जिसकी वजह से वो हर भारतीय के फेवरेट बन गए थे। इस पर ब्रिटिश अखबार ने उनसे सवाल भी पूछा था तो उन्होंने अपने ही अंदाज में इसका जवाब दिया। ऋषि सुनक ने कहा, मैं अब ब्रिटेन का प्रधानमंत्री हूँ, लेकिन मेरा धर्म हिंदू है। भारत मेरी धार्मिक और सांस्कृतिक विरासत है। मैं गर्व से कह सकता हूँ कि मैं हिंदू हूँ और हिंदू होना मेरी पहचान है। ऋषि सुनक की उम्र अभी सिर्फ इकतालीस साल है। वो ब्रिटेन में काफी लोकप्रिय और मशहूर है। वर्ष 2017 से ही वो भगवत गीता पर हाथ रखकर अपने पद की शपथ लेते रहे हैं। उनके पूर्वज पहले भारत से ईस्ट अफ्रीका आए थे और फिर वहां से ब्रिटेन आकर बस गए। आम लोगों के बीच ऋषि खूब पसंद किए जाते हैं और उनके काम की अक्सर तारीफ होती है। 2020 में ब्रिटेन की एक प्राइवेट कंपनी ने सर्वे करवाया था, जिसमें वहां के 60 फीसदी लोगों ने ऋषि सुनक को प्रधानमंत्री पद के लिए अपना पसंदीदा उम्मीदवार बताया था। बतौर चांसलर ऋषि सुनक ने कोविड महामारी के कारण लड़खड़ाई हुई अर्थव्यवस्था की स्थिति के समाधान के लिए सरकार की आर्थिक प्रतिक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। क्या आपको भी लगता है कि ऋषि सुनक ही ब्रिटेन के अगले प्रधानमंत्री होना चाहिए? तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बाकी सुनते रहिए the NewsIndies, एक अलग नजरिया खबरों का।